Renderforest.com.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल एस फोर Gardening में। और आज हम बात करने वाले हैं विंटर सीड्स पर। पहले नंबर पे हम देख लेते हैं दोस्तों, वो है हॉली हॉक। इसे भी आप ग्रो कर सकते हैं। कोई भी विंटर सीड आप ग्रो करें उससे पहले अपने एरिया का टेम्परेचर ज़रूर चेक करें। टेम्परेचर ही बहुत जो है इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप टेम्परेचर चेक नहीं करेंगे तो फिर आपका सीड्स का जर्मिनेशन नहीं होगा या बहुत कम जर्मिनेशन होगा। तो आप टेम्परेचर जो है ज़रूर चेक करें। अब अब आप बोलेंगे टेम्परेचर हम कैसे चेक करें, तो आप अपने गूगल पे जाएं और अपने एरिया का सर्च करें टेम्परेचर, तो आपको मिल जाएगा बहुत ही ईजीली। और अगर आपके एरिया का टेम्परेचर थर्टी के नीचे आ गया है then आप सीड्स ग्रो करने का ये परफेक्ट समय है। और नहीं आया है और थर्टी वन तक है, थर्टी भी हो गया है, तो आप ग्रो जो है कर सकते हैं। थर्टी के नीचे आ जाए तो बहुत बेस्ट है। उसके बाद दोस्तों जो मैं पहले नंबर पे हॉली हॉक बताया था, इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये जो सीड्स है ये बॉर्डर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आपका पा, आपका पार्क या आपका गार्डन है तो आप साइड में बॉर्डर बनाना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये अगर गमले में ग्रो करेंगे तो उतना खास ये रिज़ल्ट देता नहीं है, पर आप चाहें तो ग्रो कर सकते हैं। अब दोस्तों ये जो सीड्स हैं ये आप आ, जो देख रहे हैं ये पुराने सीड्स हैं, मतलब पिछले साल के मेरे पास बचे हुए सीड्स हैं और अभी नए नहीं आए हैं, तो आएंगे तो उस पर भी वीडियो ज़रूर आएगी। मैं आपको एक बार इन्फॉर्म कर दे रहा हूँ, अगर आपके एरिया में आ गया है तो आप ख़रीदें और लगाएं, क्योंकि समय तो अब हो गया है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं वो है सेकंड गुलेदाउदी यानी क्राइसेंथेमम। तो ये आप ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग आपको हंड्रेड परसेंट नर्सरी में मिल जाएगी ठंड के समय में। और अगर बीज चाहिए तो बीज भी आप मंगा सकते हैं, ये बहुत ईजिली मिल जाता है। तो कटिंग लगाएं तो बेस्ट है, नहीं तो बीज भी आप लगा सकते हैं। थर्ड नंबर पे आता है आइस प्लांट। ये दोस्तों आप कह सकते हैं बहुत ही मतलब सक्यूलेंट टाइप का प्लांट है। इसके पत्तियां जो है थोड़ी मोटी होती हैं और इसमें फ्लावर जो बड़े खूबसूरत और मतलब अच्छे आते हैं और बहुत दिन तक टिकते हैं। पर दोस्तों इसका डिसएडवांटेज ये है कि ये मतलब आ, हर कोई ग्रो नहीं कर सकता, कर सकता है हर कोई ग्रो, पर ये जल्दी जो है मर जाता है। आ, अगर इसमें ओवर वाटरिंग हो गई या आ, मतलब सही केयर नहीं हुआ तो ये बिगनर्स के लिए आ, ये ना लें तो ही बेस्ट है। और ये आप स्किप कर सकते हैं अगर आप बिगनर हैं तो। अब देखते हैं चौथे नंबर पे है वो है पॉपी। पॉपी आ, ये बहुत बढ़िया फ्लावर है। इसमें बहुत सारे कलर वैरायटीज़ आते हैं। एक इंडियन पॉपी होता है, एक कैलिफोर्निया पॉपी होता है। दोनों आप लगा सकते हैं। कैलिफोर्निया लगाएं वो थोड़ा सा ज़्यादा खूबसूरत होता है, डबल पेटल वाला। ये भी डबल पेटल है पर ये इंडियन है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, वो है वर, वर्बीनिया। ये भी आप ग्रो कर सकते हैं। ये घर में लगाने वाले विंटर फ्लावर्स में से एक है, यानी बहुत बढ़िया फ्लावर है, ये ज़रूर लगाएं आप। बाकी कोई लगाएं ना लगाएं, ये ज़रूर लगाएं। इसमें बहुत सारी कलर वेराइटीज़ हैं और इसमें छोटे छोटे फूल और बहुत सारे गुच्छे में आते हैं और बहुत सुंदर दिखता है ये। हैंगिंग बास्केट्स में भी लगा सकते हैं आप, या फिर आप छोटे छोटे गमले में लगाएं, आ, बहुत बढ़िया दिखता है, पूरा गमला आपका कवर कर लेगा। अब देखते हैं मैरी गोल्ड के बारे में। ये जो आप मैरी गोल्ड देख रहे हैं, ये लास्ट ईयर बाय किया था, पर अभी तक बिल्कुल इस पैकेट को खोला भी नहीं है मैंने, पर इस साल ग्रो हम करेंगे और इसका इस एक सेपरेट वीडियो बनेगा। तो चलिए देखते हैं। आ, ये मतलब ये मैरी गोल्ड का फ़ोटो भी मैं आपको दे दे रहा हूँ स्क्रीन पे। ये ग्रो होने के बाद कैसा दिखता है। मेरे पास कुछ है इसके फ्लावर्स पिछले साल के पड़े हुए। अब देखते हैं दोस्तों कौन कौन से सीड्स मैंने लास्ट ईयर सेव किए थे। ये भी विंटर के ही सीड्स हैं, पर मैं लास्ट ईयर ग्रो किया था। ये सेवेंथ नंबर पे आता है कॉक्सकॉम। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावर है। सेलोसिया करके भी एक आता है, वो भी ऐसी रहता है। यह है कॉस्मोस। एट्थ नंबर पे आता है हमारा कॉस्मोस, बहुत सुंदर। ये भी मेरे ही फोटो खींचा हुआ है, मतलब मेरे ही प्लांट का है ये फोटो। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर है। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये जो सेलोसिया है इसका गिव अवे भी होगा कुछ दिन बाद। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, वो है हमारा सदाबहार यानी विनका। ये भी मेरा ही खींचा हुआ फ़ोटो है। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावर। ये नाइन्थ नंबर पे रखा है मैंने इसको। और ये हॉलीहॉक के ही से, सेव किए हुए सीड्स हैं, तो इसे रख देते हैं साइड में हम। अब देखते हैं आ, अपने लास्ट वाले पे जो मैंने सेव सीड सेव किए थे, वो है विलियम डायंथस। ये बहुत खूबसूरत फ्लावर है। इसके जितने इतना इसका भी जितना तारीफ़ करो कम है। ये छोटे से छोटे गमले में उग जाता है और किसी भी कंडीशन में ये उग जाएगा। बस जस्ट इसका सीडलिंग थोड़ा सा हार्ड होता है। अगर आपने सीडलिंग कर लिया अच्छे से तो जो उसका प्लांट बनता है वो बहुत बढ़िया बनता है। आप उसको एज आ हैंगिंग बास्केट ज़रूर लगाएं और ऐसी भी आप लगा सकते हैं। आप स्वीट प्री पी भी ग्रो कर सकते हैं, फ्लॉक्स भी ग्रो कर सकते हैं। नाम मैं बता दे रहा हूँ, बाकी डिटेल अगर आप जाके पूछेंगे शॉप वाले से तो बता देंगे। पिटूनिया ये ज़रूर लगाएं। ये तीसरा नंबर में ऐसा प्लांट है जो सबसे ज़्यादा लगाया जाता है ठंड में, पिटूनिया। केल ये भी आप ज़रूर लगाएं। ये मतलब पत्ता गोभी की तरह इसके पत्ते होते हैं, पर ये मतलब फूल की तरह बनता है। स्नैपड्रैगन एंथूरियम ये भी आ, मतलब बॉर्डर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों आखिरी नंबर पे आता है पेंजी, ये भी ज़रूर ग्रो करें, तितली फ्लावर इसे कहते हैं। Good bye.